अगर आपको वीडियो को लाइक भी कर देना करते हैं जल्दी से हम लोग वीडियो को स्टार्ट यहां पर हमारा सबसे पहला सैंपल है वो कुछ स्टाइब का आप लोगों को देखने हो मिल जाता है जो हमारा फोन है इसके भी अगर हम लोग स्ट की बात करें तो काफी जादा डिटेल्ड में निकल के आते हैं एंड फोन के स्ट में भी आपको ऐस सच कोई प्रॉब्लम नहीं देखने हो मिलती जो डिटेलिंग है बहुत जाद अच्छी है कलर्स के मामले में अगर आप लोग डिएसलार से कंपेर करो तो सैचुरेशन आपको फोन के सॉट में बहुत जादा कम लगरी होगी बट अगर इसी को हम लोग को और डिवाइस से कनेक्ट मतलब कंपेर करतें इसी के कैटेगरी के तो आपको बिलकुल भी ऐसा नहीं लगता और यहीं पर अगर हम लोग डिएसलार कैमरे की बात करें तो डिएसलार कैमरे के अंदर एकदम जो नैच्रल कलर्स थे उनको प्रोड्यूस करा है एकदम इसने सैचुरेशन को एकदम वाइबरंट रखा है थोड़े से कलर्स इसके पंची निकल के आते हैं लाइक आप अगरे करें विद दी एंड्रोइड फोन और एंड्रोइड फोन का भी यहां पर जो कैमरा बहुत जाद अच्छा है ऐसा नहीं कि आपको इसका विकाल मिलता हो ऐसा इसमें भी नहीं इसका भी डैसलार काफी जदा अच्छा है इसके बाद जो आपको नेक्स वाट देखने ह इसकी आपको पता है एंडरेड डिवाइस से अदर चाहें यह डैवाइस ओ चाहें कोई से दिवाइस सबके अडर्क प्रोब्लम होती से गत्युर्जन होती है मैं कि इत्ती जादा वैल मैनेज्ड नहीं और वीं पाइंडर कोई सेंसर देखने हुआ है जुत यहादा मतलब यहां पर फोटो की क्वाल्टी काफी ज़्यादा इपिक्सी देखने हो मिलती है उसी के बाद जो बैगरॉंड ब्लर है वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग देखने हो मिलता है और यह जो हमारे लीप्स हैं लीप्स के साइड में जो हमारा डेटेलिंग है एज इस सब सी कैमरे को क्योंकि आपको पता है यह 2022 है यहां पर जो हमारे जितने भी नए नए डिवाइसे आ रहे हैं सबके जो कैमराज है कितने जादा एडवांस लेवल पर पहुंच चुके हैं तो इस मामले में भी आपका कुछ इस टाइप का सौट देखने को मिल जाता है आफ्टर ड जादा एपिक सी निकल गया है यह डिटेलिंग के मामले में बहुत जादा अची फोटोस हैं यहां पर थोड़ा आपको वाइट बैगरॉंड मतलब वाइट कलर प्रोडक्शन देखने हो मिलता है और जो ग्रीन है वो भी काफी ठीक ठाकी निकल काता है वही पर अगर हम लो और टिपिकली अगर हम लोग देखने तो बहुत जद अच्छे से चीज भी वर्क भी करती है तो यह कुछ आपके हैं पर चेंजिस देखने को मिलते हैं इसके बाद हमें नेक्स सॉट कुछ इस टाइप का देखने हो मिल जाता है यह वाला सॉट आपका सिंपल सॉट है यहा होती जाद अच्छी होती है वहीं पर हमारा जो एंडुरेट फोन है यह भी काफी अच्छा परफॉर्म करा इसने भी काफी अच्छा सॉट निकाले हैं बट यहां पर वही सैचुरेशन के लिकी फुल की प्रॉब्लम है बागी जो आपके डिवाइस है काफी जाद अच्छ परफॉर्म कर रहे हैं तो यह चीज़ आपको यहां पर देखने हो मिल जाती है वेरेवर हमारा जो डियसरा कैमरा यह काफी जाद अच्छा परफॉर्म करता है इस मामले में भी तो इसको भी आपको कुछ मतलब कहने की जुरुरत है नहीं और यहां पर हमारा डिवाइस है अच्छा परफॉर्म करता है तो दोनों ही डिवाइस मतलब काफी ठीक ठाक हैं यहां पर भी हमारा डियसरा कैमरा थोड़े जाद अच्छे सॉट्स निकाल देता है इसके बाद यह एक और आपको सॉट्ट देखने हो मिल जाता है यह सॉट्ट मैंने आते आते लेही लिया यह था क्योंकि यह वाले सॉट्ट में आप लोग यहां पर देखो थोड़ी सी मतलब आपको जो रेंज है वह हमारे एंड्रोइट फोन के अंदर जादा देखने हो मिलती है क्योंकि आप लोग अगर इसको जूम करके देखो तो यहां पर आप लोग रेंज देख सकते हैं यहां पर आप लोग देखो डिफरेंज जो डियसला केमरा इसने बस इसी वाले फ्लॉवर पॉट तक की फोटो को एप्चर कर रहा है और यहां पर यह वाला फ्लॉवर पॉट है सेम है ना और जो हमारा एंड्रोइड डिवाइस है उसने देखो कित्ती जादा वाइड रें करें तो अगें हमारा जो एंड्रोइड डिवाइस है वो काफी ज़ाद अच्छा परफॉर्म करता है यहां पर जो डियसलार गेमरा है थोड़ी से जाद अच्छे आपको रिखने करता है तो यह चीज आपको देखने हो मिल जाती है आप लोग इसमें मतलब अगर मैं डियस इसे काफी ज़्याद अच्छी से टकर देते हैं हमारे DSLR केमरा को भी तो यह चीज़ आपको आपको देखने को मिल जाती है नेक्स्ट इसके बाद एक और यहाँ पर सौट है यह वाला जो सौट है यह आपका सिंपल सौट है और यह वाले एंड्रोड डिवाइस के अंदर से मैंने में सेंसर से कैप्चर करिये फोटो और हमारा जो DSLR कैमरा यह भी ऑटो पर सिफ्ट था तो यहाँ पर आप लोग देख यहाँ पर जो कलर्स हैं आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा वाइट कलर है उसको एक्यूरेट सेम हमारा इसने DSLR कैमरे ने वाइट प्रोड्यूस कर रहा है यहीं पर अगर हम लोग कंपेर करें एंड्रोड फोन से तो इसने आपको थोड़ा सा ग्रे टोन दी है बाखी जो आपकी मतलब ऑल ओवर चीजें हो काफ़िद अच्छी है और यह जो आपकी दिवाल है यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूं यह जो आपकी दिवाल है इस दिवाल पर आपको यहाँ पर धूप आ रही थी जो चीज हमारे अंड्रोड डिवास ने कैप्चर ही नहीं कर पाया और यह चीज हमारे DSLR camera ने एकदम अच्छे से capture कर रहा है तो यह चीज आपको यह पर difference देखने हो मिलती है जो कि DSLR और Android device को different करती है है लो तो कुछ इस टाइप के आपको photo देखने हो मिलती है